नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं Beegroo Music Series. तो दोस्तों, आज जिस एम्प की हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वो हमारा हाइपरसोनिक का मोनो amplifier है। काफ़ी सारे भाइयों के क्वेश्चन रहते हैं कि भाई हमें कॉम्पैक्ट साइज़ का हमें मोनो दिखाओ, हमें पीछे नहीं लगाना, हमें सीट के नीचे लगाना है amplifier अपना। तो उसके लिए, क्योंकि पीछे हम काफ़ी सामान रखते हैं, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, सीएनजी लगी हुई है, ये है वो है, तो वो सब चीज़ें थोड़ी सी उनकी भी बातें सही रहती हैं। तो वहाँ पे चलो आप लोगों को, वैसे तो मैं इसकी वीडियो पहले दिखा चुका हूँ, बट दोबारा से मैं इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ एक बार। ये हमारा हाइपरसोनिक का मोनो है जिसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। इसकी अगर जो पावर की बात की जाए तो पावर इसकी लगभग लगभग 1250, लगभग नहीं है 1250 तो इसकी है ही, बट ये थोड़ा बहुत उससे ऊपर भी चला जाता है। और काफ़ी सारे भाई ये पूछते हैं कि अब भाई इस amplifier पे सब वूफर कितने चलेंगे। इस amplifier पे आप ड्यूल कॉइल की अगर जो बात की जाए तो उसके ऊपर आप दो सब वूफर ड्यूल कॉइल चला सकते हो, और अगर जो आपके पास सिंगल, सिंगल कॉइल Subwoofer है तो वो तीन सब वूफर आप इसके ऊपर बड़ी आसानी से चला सकते हो। तो कुछ इस टाइप का हमारा ये बॉक्स होने वाला है, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये बैक साइड में इसकी स्पेसिफिकेशन है, आप लोग पढ़ सकते हो। वन ओम पे 1250 वाट है, टू ओम पे 850 है और फोर ओम पे आपका ये 500 वाट RMS देता है। बाकी सब सोनिक वगैरह के बारे में इसके अंदर सब कुछ लिखा हुआ है, कितने फ्रिक्वेंसी पे आप कट कर सकते हो, सब कुछ लिखा हुआ है उन्होंने। <clears throat> तो चलिए चलिए इसको ओपन करके एक बार देख लेते हैं। तो ये हमारा दोबारा से स्पेसिफिकेशन के लिए इन्होंने यहाँ पे एक रखी हुई है स्लिप। ये हमारा वारंटी कार्ड है, इसके अंदर आप लोगों को वन ईयर वारंटी मिलती है। तो वारंटी कार्ड को हम साइड में रखते हैं और इसको भी साइड में रखते हैं। उसके बाद जो हमें साथ में इसके साथ एक्सेसरी मिलती है वो हमें रिमोट मिलता है, जैसे कि ये आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये हमारी बेस, जिसको हम बेस नोब बोलते हैं, कि जैसे आपका amplifier कहीं पे भी सेट हो, आप बार बार गेन को कम ज़्यादा नहीं कर सकते, तो इसको आप लगा के अपने हाथ में कहीं पे भी रख सकते हो, ताकि आप लोगों को अगर जो बेस वगैरह कम करनी हो, फैमिली साथ बैठी हो, तो तब आप इसका यूज़ करके बेस को कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से और सॉन्ग के हिसाब से भी। ज़रूरी नहीं है कि ये फैमिली के लिए या कम के लिए बनाया गया होता है। कई बार मैचिंग नहीं होती अच्छे तरीके से, हम सॉन्ग को चेंज करते हैं तो कुछ सॉन्ग किसी और फ्रिक्वेंसी पे चलते हैं, कुछ ज़्यादा लाउड होते हैं, कुछ कैसे होते हैं, तो यहाँ से हम लेवल को चेंज कर सकते हैं कम ज़्यादा अपने हिसाब से। अगर बेस कम लग रही हो तो बेस बढ़ा सकते हो, अगर बेस ज़्यादा लग रही हो तो बेस कम कर सकते हो। तो इसका हमारा ये काम है। तो कुछ इस टाइप का हमारा ये amplifier amplifier है।
जैसा कि आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, ये बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज़ है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। और पावर की बात की जाए तो पावर भी बहुत अच्छी है। और सबसे मेन चीज़ जो इसके अंदर है, पहले में मैंने बताई है कि इसके अंदर आप लोग पाइनर के, JBL के, सोनी के सबवूफर बड़े प्यारे चला सकते हो। जैसे कि जो बड़े amplifier होते हैं उनके अंदर ख़राब हो जाते हैं, आपके सबवूफर सेटिंग नहीं होती अच्छे से, तो वो सब चीज़ें आप इसके अंदर बड़ी आसानी से कर सकते हो। अगर प्राइस की बात की जाए तो इसका प्राइस हमारा होने वाला है आठ हज़ार पाँच सौ रुपये। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना, और जो मेरे नए भाई हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए आप लोगों से अलविदा लेता हूँ, बाय बाय।